दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि copyright claim kaise check kare. दोस्तों जब हम अपना चैनल मोनेटाइज के लिए अप्लाई करते हैं तो कुछ चीज़ों को देखना हमें बहुत ज़रूरी होता है कि हमारे चैनल पे copyright claim तो नहीं है या रीयूज़ कंटेंट तो नहीं है, ये चीज़ें देखना बहुत ज़रूरी होता है। ये सब देखने के बाद ये सब जो चीज़ें होती हैं इन्हें डिलीट कर देना चाहिए, उसके बाद हमें मोनेटाइज के लिए अप्लाई करना चाहिए। तो दोस्तों आप कैसे चेक करें कि हमारे वीडियो में copyright claim है या नहीं है। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद उम्मीद करता हूँ कि आप समझ जाएंगे कि हम copyright claim कैसे चेक कर सकते थे। इससे पहले बहुत डिफिकल्ट था, थोड़ा चेक करना थोड़ा हार्ड था, लेकिन अब तो youtube ने बहुत ही आसान कर दिया है। बहुत ही आसान तरीके से आप copyright claim चेक कर सकते हैं कि हमारी वीडियो में copyright claim है, स्ट्राइक है कि नहीं है। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों पहले copyright claim चेक करने के लिए हमें क्रोम ब्राउज़र में जाना पड़ता था, वहां अपना वाई टू स्टूडियो ओपन करना पड़ता था, फिर वहां से चेक होता था, तो बहुत मुश्किल पड़ता था। लेकिन अब youtube वाई टू स्टूडियो में आ गया है। वाई टू स्टूडियो से आप चेक कर सकते हैं copyright claim अपना। तो copyright claim करने के लिए, चेक करने के लिए यहाँ अपने वाई टू स्टूडियो ओपन कर रहे हैं हम। वाई टू स्टूडियो ओपन करने के बाद दोस्तों हमारी ये चैनल ओपन हो गया। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ हमारी वीडियोज़ आ गई। यहाँ व्यू मोर पर क्लिक करेंगे। व्यू मोर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इसको थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद जिस वीडियो पे आपको डाउट है उस वो आप चेक कर सकते हैं कि किस वीडियो पे डाउट है। लेकिन लेकिन क्या होता है जब आप क्रोम ब्राउजर से चेक करेंगे तो वहां पे आप कॉपीराइट का ऑप्शन आ जाएगा। वहां कॉपीराइट पे क्लिक करोगे तो आपकी सारी वीडियो कॉपीराइट वाली आ जाएंगी। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे आप जिस वीडियो पे डाउट होगा उसी पे आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो पे हमें डाउट है, इस वीडियो पे हम क्लिक करेंगे तो फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पे copyright claim लिखा हुआ है, इस वीडियो पे copyright claim पड़ा हुआ है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये copyright claim है। ये ट्वेंटी सेवन सेकेंड का एक स्टेटस वीडियो है, इस पर copyright claim पड़ा है। तो दोस्तों आप बहुत ही आसान तरीके से यहां से भी चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तो thank you so much.